दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जो पढ़ने वाले हैं, हम पढ़ेंगे आपके historiography के बारे में। ऑलरेडी मेरे पिछले लेक्चर में मैंने जो इंट्रोडक्टरी पार्ट था वो मैंने आपको समझा दिया था। आज मैं आपके आगे के कंटेंट के साथ मैं पढ़ने वाला हूँ। तो चलिए एक एक करके यहाँ पे चीजों की शुरुआत करेंगे और मैं आपको एक एक करके चीजें समझाऊंगा। सर चैप्टर का नाम है historiography development in the west. आपने इंट्रोडक्शन पार्ट दे दिया, आपने बता दिया हिस्टोरिकल रिसर्च कैसे किया जाता है, क्या तरीके होते हैं, लेकिन सर चैप्टर जिसका चैप्टर का जो टाइटल है वही आपने नहीं समझा। समझा रहा हूँ भाई, चीजें गो विद द फ्लो होनी चाहिए, सीक्वेंस वाइज होनी चाहिए, तो हम एक एक करके चीजें क्या समझेंगे। चलिए सबसे पहली चीज हम ये समझ लेते हैं historiography होता क्या है। देखो अब यहाँ पे मैंने क्या किया, मैंने हिस्टोरिकल रिसर्च किया, सही बात है। मैंने पिछले वीडियो में आपको हिस्टोरिकल रिसर्च किया कैसे जाता है, क्या तरीका होता है, क्या क्या प्रोसेस होता है, क्या स्टेप्स होते हैं, ये चीजें मैंने आपको मेरे पिछले लेक्चर्स में आपको मैंने समझाया। Now what about in this session, इस सेशन में जब मैं हिस्टोरिकल रिसर्च मैंने कंप्लीट कर लिया, क्या कर लिया मैंने, अब जब मैंने हिस्टोरिकल रिसर्च मैंने कंप्लीट कर लिया, अब इसके बाद अब रिसर्च में मैंने क्या किया है, अब वो मुझे लिखना पड़ेगा कि नहीं लिखना पड़ेगा, बड़ा ऑब्वियस बात मैं लिखूंगा, ठीक है। मतलब बेसिकली मैं एक नरेशन लिखूंगा कि पर्टिकुलरली उस टाइम पे ये ये चीजें हो रही थी, वो इस तरीके से हो रही थी और इस तरीके से की जा रही थी। अब मुझे एक चीज बताना, अब ये जो नरेशन मतलब ये जो कंटेंट मैं एक अपनी किताब में लिखने वाला हूँ, सही बात है, ये जो कंटेंट है क्या मैंने क्रिटिकली सारी चीजें एग्जामिन मतलब सारी चीजें मैंने चेक करके लिखी है? हाँ सर आपने चेक करके लिखी है। तो इसी चीज को हम लोग क्या बोलते हैं, historiography बोलते हैं। क्या बोलते हैं, historiography बोलते हैं। जब कभी भी मैं क्या कर रहा हूं, मैं पास्ट इवेंट के बारे में चीजें लिख रहा हूं, वो भी हर एक चीज क्रिटिकली एनालाइज मतलब हर एक चीज प्रॉपरली चेक करके, ठीक है, तो उस चीज को हम लोग क्या बोलते हैं, historiography क्या बोलते हैं। देखो यही लिखा है, the writing of critical historical narrative is known as historiography, ठीक है। अब देखो एक चीज होती है, अब हर एक बंदा होता है, जैसे फॉर एग्जांपल मैं पढ़ा रहा हूँ तो मैं जो पढ़ाता है उसको हम लोग टीचर बोलते हैं, जो नाचता है उसको हम लोग डांसर बोलते हैं, जो कॉमेडी करता है उसको कॉमेडियन बोलते हैं। सेम तरीके से जो बंदा क्या करता है, आपकी इस historiography को लिखता है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, हिस्टोरियन बोलते हैं। क्या बोलते हैं, हिस्टोरियन। जैसे मेरे चाचा है, मेरे चाचा ने क्या किया, मेरे चाचा ने historiography लिखी, तो मेरे चाचा क्या हुए, मेरे चाचा कबाड़ी हुए क्या? नहीं बेटा, वो क्या हुए, एक हिस्टोरियन हुए। क्या हुए, वो एक हिस्टोरियन हुए। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? समझ में आ गया, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब आगे बढ़ने की अगर मैं बात करूं तो देखो अब मैं हिस्ट्री की बात करता हूं। अब हिस्ट्री की जब मैं बात करूं तो हिस्ट्री क्या छोटी मोटी हिस्ट्री है? अरे नहीं दादा, हिस्ट्री तो बहुत बड़ी है, सही बात है, हिस्ट्री तो बहुत बड़ी है। अब क्या मुझे एक चीज बताओ, हिस्ट्री क्या मैं एक अकेला बंदा हिस्ट्री के बारे में सारी चीजें लिख सकता है? और लिखेगा तो हर एक चीज का डिटेल में लिख सकता है। अब आप बोलोगे, सोचोगे, समझोगे, आप बोलोगे सर नहीं, पॉसिबल ही नहीं है। अगर मैं एक बंदा हूं, क्या मैं हर एक डायनेस्टी के बारे में लिख सकता हूँ? क्या मैं हर एक चीज के बारे में लिख सकता हूँ? नहीं लिख सकता, पॉसिबल ही नहीं, पॉसिबिलिटी ही नहीं है। समझ में आ गया? तो इस वजह से हर एक हिस्टोरियन क्या अपनाता है, एक कॉन्सेप्चुअल फ्रेमवर्क अपनाता है। क्या अपनाता है? कॉन्सेप्चुअल फ्रेमवर्क क्या अपनाता है। और what do you mean by conceptual framework? जहां पर वो क्या करता है, हिस्ट्री के, हिस्ट्री किसी के एक हिस्ट्री के किसी भी एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट को उठा लेता है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं बात करूं कि अगर एक मैं एक बंदा हूं जो क्या करना चाहता है, जो मराठा टाइम्स के कॉइन्स के बारे में स्टडी कर रहा है, या फिर हिस्ट्री में जो कॉइन्स थे उसका जो इवोल्यूशन हुआ उस इवोल्यूशन के बारे में स्टडी कर रहा हूं, उस चीज के बारे में लिख रहा हूं, तो मेरा कॉन्सेप्चुअल फ्रेमवर्क क्या हुआ? मेरा कॉन्सेप्चुअल फ्रेमवर्क हुआ मेरा कॉइन्स हुआ। ठीक है, अब मैं एक ऐसा बंदा हूं जो क्या कर रहा है, जो आपके मराठा रूल के बारे में लिख रहा है, तो जो मराठा रूल मेरा क्या हुआ, मेरा एक कॉन्सेप्चुअल फ्रेमवर्क हुआ। समझ में आ गया? अब मेरे लिए पॉसिबल नहीं है कि इतिहास जहां से शुरू हुआ वहां से लेकर अब तक यानी कंटेम्प्रेरी पीरियड तक आने तक मैं एक एक चीज क्या इंक्लूड कर पाऊं, नहीं पॉसिबल है। समझ में आ गया? और सारे एस्पेक्ट्स को इंक्लूड कर पाऊं। तो इस वजह से हर, हर बार जो एक हिस्टोरियन होता है वो क्या अपनाता है, एक कॉन्सेप्चुअल फ्रेमवर्क क्या अपनाता है। समझ में आ गया? इतनी चीजें क्लियर हो गई सबको? आई होप सो इतनी चीजें क्लियर हो गई होंगी, इसमें कुछ भी डाउट नहीं हुआ रहेगा। ठीक है, अब मैंने आपको ये बताया कि सर कि जब कभी भी हम आपकी क्या करते हैं हिस्टोरिकल नैरेटिव लिखते हैं, यानी नरेशन लिखते हैं, हिस्ट्री के बारे में लिखते हैं, आपका क्या चीजों को क्रिटिकली एनालाइज करके उसको हम लोग क्या बोलते हैं, historiography बोलते हैं। क्या बोलते हैं, historiography. अब एक चीज मुझे यहाँ पे आप लोग ये समझाना, अब हिस्टो-, historiography आपका ट्रेडिशनल historiography भी होता है। अब ये नहीं होता है, अगर आपने एक चीज देखी होगी कि दुनिया सबसे शुरू हुई है तब से लेकर आज तक हर एक चीज का हमें क्या मिला है, कुछ ना कुछ एविडेंस मिला है। हर एक, अ, इवेंट्स के बारे में, हर एक, अ, मोमेंट्स के बारे में हमें कुछ ना कुछ इंफॉर्मेशन हमें यहाँ पे क्या देखने मिली है। सेम चीज अगर मैं बात करूं, अब ट्रेडिशनल historiography कैसे होती थी वो भी मैं आपको समझा दूं। अब हमारे जो एंसेस्टर्स थे, अब हमारे एंसेस्टर्स थे, अब कहीं ना कहीं वो भी एक चीज ये बहुत अच्छे तरीके से जानते थे कि हमें क्या करना चाहिए, हमारा ये जो पीरियड है कि हम किस तरह से जी रहे हैं, हम किस तरह से खा रहे हैं, हम किस चीजों पर डिपेंडेंट हैं, हम किन चीजों पर नहीं डिपेंडेंट है, इन सभी चीजों के बा-, आ, बारे में हमारे जो आगे आने वाले जो वंश है, आगे हमारे आने वाली जो जनरेशन है, उनको भी क्या पता होना चाहिए था। और वो चाहते थे कि हमारे आगे आने वाली जनरेशन को भी ये चीजें के बारे में पता रहे। तो इस वजह से वो क्या करते थे, आपने देखा होगा केव में पेंटिंग होता था, सही बात है, शेप्स बने रहते थे कुछ, आपके पुराने भलाड्स है, ठीक है, पोवाड़ाज है, जो आपके अलग फॉर्म में, वहां पे भी historiography थी लेकिन वो अलग फॉर्म में historiography थी, जहां पे पोवाड़ास के फॉर्म में लोगों को बताया जाता था, भलाड्स के बारे में इंफॉर्मेशन दी गई है, आपके कोई मंत्र के थ्रू इंफॉर्मेशन गई है, कोई केव में पेंटिंग के थ्रू इंफॉर्मेशन दी जाती है, कुछ शेप्स बना के, कुछ मूर्तियां बना के इंफॉर्मेशन दी जाती थी। समझ में आया? बस आज के डेट में फर्क क्या हो गया, आज की डेट में हम ये चीज सारी चीजें रिटर्न के फॉर्म में दे सकते हैं। अब और भी चीजें चेंज हो रही है, आज जो है वीडियोस के फॉर्म में भी मिल रही है चीजें। तो historiography का जो ट्रेंड है वो टाइम टू टाइम जैसे जैसे चीजें डेवलप हो रही है वैसे वैसे जो मीडियम है historiography को क्या स्टोर करके रखने का, वो चीजें मीडियम जो है वो क्या बदलते क्या जा रही है। इतनी चीजें क्लियर हो गई। अब ट्रेडिशनल historiography में एक चीज पहले ये भी हुआ करती थी जहां पे हमारे एंसेस्टर्स ये तो जानते थे कि हमारे आने वाली जनरेशन को हमें आ, हमारी जो टाइम है उस टाइम के बारे में बताना है, लेकिन कहीं ना कहीं जो आपका जो क्रिटिकल एनालाइज वाला जो पार्ट था जहां पे हम क्रिटिकली सारे चीजों को सारे एस्पेक्ट्स को एनालाइज करते थे, वो एनालाइजिंग नहीं था। समझ में आ गया? वो कहीं ना कहीं क्या करता था, वो लैक करता था, जहां पे चीजों को चेक नहीं किया जाता था। रीजन भी था, उतना लोग डेवलप नहीं थे, उतनी चीजें डेवलप नहीं थी कि चीजों को क्या अब परखा जा सके या फिर जांचा जा सके। समझ में आ गया? अब इसी चीज को देखने के लिए यहाँ पे हमारा ये क्या हो जाता है, एक हमारा वीक पॉइंट बन जाता है, जहां पर कोई अगर कुछ बताता था उसी चीज को नोट डाउन करके फिर जनरेशन टू जनरेशन चीजें क्या पास क्या की जाती थी। तो यहाँ पे मैंने आपको ट्रेडिशनल historiography के बारे में चीजें यहाँ पे मैंने आपको समझा दिया। चलो अब आगे बढ़ते हैं। जो मैं आगे बढ़ रहा हूँ तो अब यहाँ पे हमारा क्या आया, अब ट्रेडिशनल historiography के बारे में चीजें हमने समझ ली। Now what we are suppose to understand is modern historiography. अब MODERN HISTORIOGRAPHY के बारे में हम लोग यहाँ पे क्या चीजें थोड़ी सी समझने की कोशिश करेंगे। और MODERN HISTORIOGRAPHY अगर मैं बात करूं तो एक ऐसी historiography जहां पे चीजें हर एक तरीके से क्या क्रिटिकली एनालाइज किया जाता है। अब उसकी चार मेन कैरेक्टरिस्टिक्स है। कितने मेन कैरेक्टरिस्टिक्स है? चार मेन कैरेक्टरिस्टिक्स है जो हमें यहाँ पे क्या पढ़ने, या आपको फ्लो चार्ट में पूछा जा सकता है या फिर आपको क्वेश्चन आंसर में भी क्या पूछा जा सकता है। सबसे पहला मेथड क्या है? The method is based on scientific principle. सही बात है, यहाँ ये जो मेथड है क्या MODERN HISTORIOGRAPHY का, जहां पर हम क्या करते हैं, हम चीजों को एनालाइज करते हैं, वो टोटली साइंटिफिक प्रिंसिपल्स पे क्या बेस्ड है। और हमेशा जब MODERN HISTORIOGRAPHY लिखी जाती है, रिसर्च किया जाता है, तो वहां पे क्या किया जाता है, सबसे पहले आपका एक रेलेवेंट क्वेश्चन है, मतलब एक क्वेश्चन फॉर्म होता है कि क्या सच में वो चीजें वहां पे हुई थी, अगर हुई थी तो क्यों हुई थी, कैसे हुई थी, किस लिए हुई थी, क्या रीजन था उसके पीछे, एक क्वेश्चन के साथ स्टार्ट होता है। तो याद कर लो, the method is based on scientific principles, begins with the formation of relevant question. फिर यहाँ पे क्या बोला है, क्वेश्चंस आर एंथ्रोपोसेंट्रिक। क्वेश्चंस कैसे होते हैं? एंथ्रोपोसेंट्रिक। अब what do you mean by anthropocentric, अब यहाँ पे समझते हैं। अब इतिहास के अगर पन्नों को अगर हम पलटे तो हमें दो चीजों के बारे में देखने मिलता है। एक हम हमारे डिवाइन और डीड के बारे में मिलता है, जहां पे हम राक्षस के बारे में समझते हैं, हम आ, कुछ महान व्यक्तियों के बारे में समझते हैं, जहां पे हम उड़ने वाले इंसानों के बारे में भी सुना है हमने, ऐसी कई सारी चीजें हमने सुनी, मनगढ़ंत कहानियां भी सुनी हमने, ठीक है। अब मैं ये नहीं बोला कि सारी की सारी चीजें गलत है, इसमें तो बहुत सारी चीजें सही है, बहुत सारी चीजें बहुत फैक्टफुली प्रूव वन भी है, बहुत सारी चीजें रियल में हुई भी है, लेकिन कुछ हमने कहानियां सुनी, जैसे चुड़ैलों की कहानियां हमने सुनी है, ठीक है। तो वो चीज जो थी वो सारी चीजें क्या डिवाइन और डीड्स में आती है। और एक होता है ह्यूमंस, ठीक है, हमने ह्यूमंस के बारे में सुना।
अब यहाँ पे एंथ्रोपोसेंट्रिक का मतलब क्या होता है, जब कभी भी अब historiography लिखी जाती है तो हमेशा किसके बारे में बात किया जाता है, हमेशा ह्यूमंस के बारे में बात किया जाता है, डिवाइन डीड्स के बारे में बात नहीं किया जाता है। और historiography में हमेशा ह्यूमंस से रिलेटेड चीजें लिखेंगे कि ह्यूमन किस तरह से रहते थे, क्या करते थे, क्या खाते थे, क्या किस तरह की चीजें पहना करते थे, इन चीजों के बारे में ही क्या बात क्या की जाती है। फिर answer to this question are supported by reliable evidence, जैसा ही बात है। अब ये जो क्वेश्चन जो सबसे पहले प्रोसेस में क्या हुआ था, आपका फॉर्म हुआ था। अब जैसे जैसे रिसर्च होंगी इन क्वेश्चंस का क्या मिलेगा, आंसर मिलेगा। तो आंसर पे ऐसे आग बंद के भरोसा कर लेंगे नहीं, इन पे आग बंद करके हम भरोसा नहीं करेंगे। हमेशा क्या हमें क्या चाहिए रहेगा, एक रिलायबल एविडेंस चाहिए रहेगा। क्या चाहिए रहेगा, रिलायबल एविडेंस। जरूरी नहीं ना जो मैंने सोर्स देखा या फिर जो सोर्स मैंने पढ़ा वो सोर्स हमेशा क्या रहे, वो हमेशा राइट ही रहे, हो सकता है वो गलत भी हो। तो इसीलिए इस, आ, जो बोलते हैं ना कि ये जो हमारी थिंकिंग है, इस थिंकिंग को चेंज करने के लिए हमें क्या चाहिए, हमें एक एविडेंस चाहिए रहेगा, ताकि हमें पूरा का पूरा क्या भरोसा यहाँ पे हो जाए इन चीजों के ऊपर। डन। फिर नेक्स्ट हमारे पास क्या है, history presents a graph of mankind journey with the help of past human. सही बात है। अब हिस्ट्री क्या कहता है, हिस्ट्री एक मैनकाइंड जर्नी का एक ग्राफ प्रेजेंट करता है ना कि एक इंसान पहले कैसा था, अब उसके बाद कैसा हुआ और अब कैसा है। सही बात है कि पहले वो बुरा था, फिर थोड़ा सा अच्छा हुआ, फिर अब बहुत ज्यादा अच्छा हो गया। तो आप भी अगर आप अपनी ही चीजें देखोगे तो आप पहले कैसे थे, आप कैसे हो, फिर बीच में कैसे थे, ये सारी चीजें आपको पता कैसे चलती है, ये आपकी हिस्ट्री के बारे में पता चलती है। अब जनरल ह्यूमंस की बात करें तो हम पहले क्या हुआ करते थे, हम पहले नोमैडिक मैन हुआ करते थे, जहां पे हम क्या इधर उधर क्या भटका करते थे। फिर उसके बाद हमने क्या किया, हमने घर बनाया, जमीनें ली, फिर उसके बाद हम हमने पक्का घर बनाया, फिर हमने बिल्डिंग बनाना चालू किया। तो देखो ये हिस्ट्री है ना जो हमारा क्या कर रहा है, हमारे बारे में बता रहा है। जहां पर हम नोमैडिक मैन हुआ करते थे, पहले हम इधर उधर भटका करते थे, फिर हम केव में रहने लग गए, फिर हमने एक झोपड़ी बनाया, झोपड़ी के बाद हमने एक पक्का घर बनाना चालू किया, फिर पक्के घर से हम बिल्डिंग बनाना चालू किए, आज स्काई स्क्रैपर बना रहे हैं, आज हम चांद तक पहुंच गए, हम मार्स तक पहुंच गए। ये क्या बता रही है, ये हमारी जर्नी को दर्शा रहा है कि नहीं दर्शा रहा? ये हमारी जर्नी को दर्शा रहा है। समझ में आ गया? तो यहाँ पे मैंने पूरी चीजें क्लियर कर दी। आई होप सो। एक और चीज बाकी यहाँ पे देखो, एक चीज और है, हिस्ट्री एक क्या है, ग्रीक टर्म है, ये आपके फिलिंग द ब्लैंक्स में पूछा जाता है। हिस्ट्री ओरिजिनली एक ग्रीक टर्म है, ठीक है। अब यहाँ पे जो हीरोडोटस है, जो कि एक क्या है, ग्रीक हिस्टोरियन है, उन्होंने फिफ्थ सेंचुरी में क्या लिखा था, फिफ्थ सेंचुरी में ये जो टर्म है हिस्ट्री, ये पहली बार यूज किया गया अपनी बुक टाइटल करने के लिए हिस्टोरीज। समझ में आ गया? तो वहां से ये टर्म जो है निकल कर आया और पहली बार किसके द्वारा यूज किया था, हीरोडोटस, जो कि फिफ्थ सेंचुरी बीसीई यानी before Christian era. Before Christian era मतलब क्या होता है ये भी मैं आपको समझा देता हूँ। देखो ये टाइमलाइन है हमारी, ठीक है। अब जहां पे क्या किया गया, अब कुछ सिविलाइजेशन बहुत पहले फॉर्म हुई थी, कुछ सिविलाइजेशन बाद में आई, तो हर एक जगह पे जो टाइम था वो अलग-अलग चलता था। तो यहाँ पे सभी ने मिलकर एक चीज डिसाइड किया कि हम क्या करेंगे, जो जीसस क्राइस्ट का जो बर्थ था वहां से हम साल का एक नया, बोलते ना कि एक नया साल फिर से शुरू करेंगे, जो कि साल सबके लिए क्या कॉमन होगा पूरी दुनिया में, ठीक है। अब यहाँ पे ध्यान देना, अब यहाँ पे भी जो सिविलाइजेशन बहुत पहले फॉर्म हुए थे उनका टाइम यहाँ पे भी था, तो उसको कैसे कैलकुलेट करेंगे, तो इसीलिए एक टर्म्स आए क्या, बीसीई आया, सीई आया। सीई मतलब आया तो मतलब क्या हो गया, जीसस क्राइस्ट के बाद हुआ है। अभी जैसे फॉर एग्जांपल 2000 सीई में हुआ है, जैसे अगर फॉर एग्जांपल लेता हूं सेकेंड सेंचुरी सीई में हुआ है, समझ में आ गया। तो मतलब क्या हुआ है, आज से कितने साल पहले चीज हुई थी, 2024 चल रहा है, 2024 में से दो सेंचुरी हम माइनस कर देंगे तो हमें सीधा सीधा आंसर मिल जाएगा, हमें अठारह हजार अठारह हजार साल पहले क्या हुआ था, समझ में, 1800 साल पहले ये हुआ था। क्लियर हो गया। अब सेम चीज अब क्या आ गया, अब बीसी आ गया 2000 बीसी। अब 2000 बीसी मतलब बिफोर क्रिश्चियन एरा, मतलब आज आज साल को आज कितना हो गया, 2024 चल रहा है हमारा, सही बात है। तो 2024 मतलब जीसस क्राइस्ट के पैदा होने के 2000 साल पहले कोई इवेंट हुआ था। तो आज हमें कैसे पता चला कितना साल हो गया, तो यहाँ पे अगर हम कैलकुलेट करते हैं तो हमें यहाँ पे अगर बताओ 4024 साल पहले कोई इवेंट हुआ था, समझ में आया। जब कभी जीसस क्राइस्ट के पहले पैदा बर्थ होने के पहले कोई अगर इवेंट हुआ था उसको हम लोग बीसीई से नोट डिनोट करते हैं। अगर जीसस क्राइस्ट के बर्थ होने के बाद कोई इवेंट हुआ रहता तो हम क्रिश्चियन एरा से उसको डिनोट करते हैं। समझ में आ गया। तो मैंने यहाँ पे आपको चीजें बता दी है। तो अगर बोला है फिफ्थ सेंचुरी बीसी, फिफ्थ सेंचुरी मतलब बिफोर क्रिश्चियन एरा, तो मतलब क्या हो गया, आ, आपके जीसस जीसस क्राइस्ट के पैदा होने के पांच सेंचुरी पहले क्या ये चीजें हुई थी, समझ में आया। आई होप सो आपको इतनी चीजें क्लियर हो गई होंगी, मन में कुछ भी डाउट नहीं होगा। Still if you have any kind of doubt you can comment in the comment section, हम आपको क्लियर करने की को-, कोशिश करेंगे हमारे नेक्स्ट लेक्चर में। और साथ ही साथ वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करो, अपने दोस्तों से शेयर करो ताकि ऐसे और कई सारे वीडियोस हम आपके लेकर आ सके आपके अपने Giri Tutorials के यूट्यूब चैनल पे, सॉरी हाँ Giri Tutorials के यूट्यूब चैनल पे दोस्तों। तो मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए घर पर सुरक्षित अपना ध्यान रखना दोस्तों। जय हिंद दोस्तों।